स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, a disc of radius R rolls on a rough horizontal surface, the distance covered by the point A in one revolution is. देखो इसको बनाएंगे लेकिन इसका जो प्रोसेस होगा ये थोड़ा लंबा होगा, ठीक है ना। आ, तुम ऐसे इसका आंसर याद रखना कि जो भी इसका आंसर आता है इस क्वेश्चन का वो एट आर होता है। और ये एट आर क्यों होता है इसको हम लोग देखो यहाँ प्रूफ करेंगे with the help of integration, ठीक है। इंटीग्रेशन के मेथड से इस क्वेश्चन को प्रूफ करने वाले हैं। सबसे पहले एक डिस्क बना लेते हैं और इस डिस्क में एक तो इसका बेस हो जाएगा जिस पे ये रोल करने वाला है, और यहाँ पे आ गया सेंटर। पॉइंट ए जो है वो यहाँ दिया हुआ है, देखो इस जगह पे। ज़रूरी नहीं है कि उसी पॉइंट के लिए, हम किसी भी पॉइंट के लिए निकाल के दिखाएंगे एट आर होगा, मतलब सरकमफेरेंस पे जो भी पॉइंट होगा, ये डिस्क है radius r है, और इसके सरकमफेरेंस पे जो भी पॉइंट होगा वो एक रिवॉल्यूशन के बाद एट आर का distance cover करेगा। क्योंकि एक्चुअली जो पाथ होता है यहाँ पे वो पाथ कुछ ऐसा होता है, ठीक है। क्योंकि एक डिस्क अगर एक जगह से रोल करके दूसरी जगह जाएगा तो जो पॉइंट है यहाँ पे वो कुछ ऐसे जाएगा, समझ रहे हो। तो ये साइक्लॉयड टाइप का पाथ बनता है, तो इसीलिए हमको यहाँ इंटीग्रेशन करना पड़ेगा, क्योंकि जो भी इसका वेलोसिटी होगा पूरे इनिशियल से फाइनल पॉइंट तक वो वेरिएबल होगा, चेंज करेगा विथ एंगल, ठीक है ना। तो देखो स्टार्ट करते हैं। मान लो कि एक पॉइंट हम ले लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, और ये पॉइंट सपोज ए नाम है इसका, ये इस पॉइंट के साथ, इस लाइन के साथ एंगल बना रहा है थीटा एंगल, ठीक है ना। तो इस पॉइंट का वेलोसिटी हम लिखना चाहते हैं। देखो जो डिस्क है उसका सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी कितना हो जाएगा, वी सी एम, और ओमेगा इसका एंगुलर वेलोसिटी है। तो इस हिसाब से बात करें तो हर पॉइंट का वेलोसिटी वी सी एम तो हो गई, क्योंकि सेंटर ऑफ मास जिस वेलोसिटी से चलेगा पूरा बॉडी भी उसी वेलोसिटी से आगे बढ़ेगा, क्लियर है। और साथ में ये घूम भी रहा है, तो इस वजह से हर एक पॉइंट के पास एक और वेलोसिटी हो जाएगा ओमेगा इंटू आर। तो ये जो ए पॉइंट है इसके पास एक वेलोसिटी वी सी एम तो हो गई, साथ ही साथ अगर ये डिस्क रोल करेगा तो ऐसे रोल करेगा, that means कि ए का टेंजेंशियल डायरेक्शन में कुछ इस तरह से एक और वेलोसिटी होगा जो कितना होगा, ओमेगा इंटू आर. क्लियर है, समझ गए। तो ये ए पॉइंट का दो वेलोसिटी हमको देखने को मिलेगा। अब इन दो वेलोसिटीज़ का कंपोनेंट ब्रेक करेंगे।
इसका इधर ओमेगा आर का और ओमेगा आर का इस तरफ। वी सी एम का नहीं करेंगे बिकॉज वी सी एम क्या है, एक्स एक्सिस में है, ठीक है। तो देखो ये एंगल थीटा है, तो उस हिसाब से अगर देखें तो ये एंगल भी थीटा होगा, ऑल्टरनेट एंगल से ऐसे। ये पूरा 90 बना रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये 90 है, दैट मीन्स कि ये वाला एंगल हो जाएगा आपका 90 माइनस थीटा। सेम उसी तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है 90, तो इधर वाला पार्ट कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पर ये एंगल थीटा हो जाएगा और ओमेगा आर कॉस थीटा इस तरफ आएगा, ओमेगा आर साइन थीटा इस तरफ आएगा, ठीक है। दैट मीन्स हमने point A की वेलोसिटीज़ को निकाल लिया है, वो क्या है, वी सी एम किधर है, एक्स में, आई कैप प्लस ऊपर कितना है ओमेगा आर साइन थीटा, और ये किस डायरेक्शन में, जे कैप ऊपर, ये किधर है माइनस एक्स में, तो माइनस एक्स का मतलब हो गया omega r cos theta is along minus I. तो यहाँ से वी ए का वैल्यू आ जाएगा वी सी एम आई कैप, अच्छा यहाँ माइनस आई कैप है तो कॉमन ले लो, so V C M minus omega r cos theta i cap, ठीक है, V C M minus omega r cos theta और आई कैप कॉमन आ गया, plus omega r sine theta J cap भी रहेगा अलग से, ठीक है, इस तरह से रख देंगे। तो अगर मेरा, अ, V C M, अ, सॉरी, वी ए आ चुका है तो अब हम लोग को इसका मैग्नीट्यूड भी चाहिए होगा। क्यों मैग्नीट्यूड चाहिए होगा? क्योंकि हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट अगर जाएंगे तो distance equal to speed into time लिख देंगे, तो इस वजह से हमको इस वी ए का वैल्यू निकाल लेते हैं अलग से, रूट अंडर इसका x square plus y square, तो V C M minus omega r cos theta, ठीक है, i cap plus omega r sine theta J cap, ठीक है। वी सी एम ओमेगा आर के बराबर होता है, तो जहाँ जहाँ पे ओमेगा आर है वहाँ वी सी एम लिख सकते हैं, तो V C M minus V C M cos theta I cap plus V C M sine theta J cap, ठीक है। यहाँ से वी सी एम पूरा में से कॉमन आ जाएगा, तो इसका हमको मैग्नीट्यूड चाहिए था, तो हम लोग इसको आई और जे में क्या कर देंगे स्क्वायर, तो वी सी एम हर जगह से कॉमन आ जाएगा, रूट के बाहर भी आ जाएगा, और रूट के अंदर क्या बचेगा, वन माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर यहाँ पे। तो वन माइनस कॉस थीटा को लिख देंगे two sine square theta by two, ठीक है, समझ आ रहा है। वी सी एम कॉमन आ गया, वन माइनस कॉस थीटा को लिख दिया two sine square theta by two और इसका स्क्वायर है, प्लस यहाँ से वी सी एम कॉमन आ चुका है, साइन थीटा को लिख देंगे two sine theta by two cos theta by two, ठीक है, और हमको इसका स्क्वायर लिखना पड़ेगा। अब इन दोनों जगह से देखो क्या कॉमन आ रहा है, sine square theta by two यहाँ पे है और यहाँ साइन थीटा बाई टू है, तो अगर हम कॉमन लेते हैं तो टू तो पूरा बाहर आ जाएगा, तो टू वी सी एम पहले से बाहर था, और साइन स्क्वायर थीटा मेरे को कॉमन दिख रहा है दोनों जगह से, तो साइन स्क्वायर थीटा कॉमन आ जाएगा और फिर उसका रूट करेंगे तो साइन थीटा बाई टू बचेगा, फिर रूट अंडर यहाँ बचेगा साइन स्क्वायर थीटा, क्योंकि पावर में क्या था फोर, और यहाँ साइन थीटा का स्क्वायर कॉमन आ चुका था, केवल कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, तो साइन स्क्वायर थीटा यहाँ हो गया थीटा बाई टू और वहाँ पे हो गया cos square theta by two, दोनों ऐड होकर के वन हो जाएगा, तो उसके बारे में फिर सोचना नहीं है। मान-, मतलब फाइनल जो वेलोसिटी है ए का वो आ चुका है two V C M sine theta by two. ये फाइनल वेलोसिटी है किसी भी पॉइंट का रिम में, रिम में कोई भी पॉइंट हो, हर जगह पॉइंट जो होता है एंगल देख, देखते हैं हम लोग कि एंगल कितना है। जैसे अगर सपोज करो कि हमको इस पॉइंट का वेलोसिटी चाहिए तो हम इस पॉइंट का वेलोसिटी एंगल मेरा ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, तो two V C M sine zero, तो इस पॉइंट का वेलोसिटी ज़ीरो हो जाएगा। तो इस तरह से एंगल के साथ किसी भी पॉइंट का वेलोसिटी हम लोग बता सकते हैं। तो इसको नोट कर लीजिए, फिर इसको मिटाने वाले, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर ए पॉइंट का वेलोसिटी निकाल चुके हैं two V C M sine theta by two, ठीक है। और अब हम करने वाले हैं कि डिस्टेंस निकालना हमको, ठीक। तो distance equal to speed into time, लेकिन टाइम पूरा शुरू से लेके अंत तक आप नहीं ले सकते, उसके लिए आपको छोटा-छोटा पार्ट में इंटीग्रेट करना पड़ेगा, इसलिए वी ए डी टी करेंगे। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक होगा, देखो अगर टाइम एक रिवॉल्यूशन का टाइम है तो एक रिवॉल्यूशन में टोटल जो आगे बढ़ेगा रिंग, रिंग जितना आगे बढ़ेगा वो टू पाई आर होगा, और जिस स्पीड से रिंग आगे बढ़ेगा वो कितना होगा, वी सी एम, ठीक। रिंग का या डिस्क का जो सेंटर है सी, वो एक बार घूमने पर कितना आगे जाएगा, तो एक बार घूमने पर वो टू पाई आर आगे जाएगा, टू पाई आर, तो टू पाई आर आगे जा रहा है, साथ ही साथ इस सेंटर का वेलोसिटी कितना था, वी सी एम, तो डिस्टेंस बाई स्पीड कर दो, टाइम आ जाएगा। तो इसको हम लोग जीरो से लेके टी तक इंटीग्रेट कर देंगे, जिसमें टी का वैल्यू इतना लेना पड़ेगा हमको, पूरा एक रिवॉल्यूशन का टाइम, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, तो वी ए कितना है, two V C M sine theta by two, zero से टी। देखो यहाँ थीटा तो अच्छा डी टी भी है, थीटा को तो टाइम के साथ लिखना पड़ेगा, तो हम लोग एक फार्मूला पढ़े थे कि omega equal to theta by T, तो यहाँ से थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, ओमेगा इंटू टी, समझ गए। तो यहाँ पर थीटा की जगह तुम रख दो टू वी सी एम कॉन्स्टेंट है, उसका इंटीग्रेशन होगा नहीं, जीरो से T sine omega T by two D T रख दो, ठीक है ना। अब आगे बढ़ते हैं, सो टू वी सी एम, अब देखो साइन थीटा का इंटीग्रेशन तुमको याद होगा माइनस कॉस थीटा लिखते हैं, तो इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा minus cos omega T by two, और इसके साथ क्या मल्टीप्लाइड है, टाइम के साथ ओमेगा बाई टू, तो इसको ओमेगा बाई टू से डिवाइड भी करना पड़ेगा, ओमेगा बाई टू से इसको डिवाइड भी करना पड़ेगा, ठीक है। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक रहेगा, ज़ीरो से टी तक। अब आगे बढ़ते हैं, वैल्यूज़ रखते हैं, तो डी इक्वल टू आ चुका है टू वी सी एम, और यहाँ पर माइनस कॉस ओमेगा टी का वैल्यू कितना रखना है, two pi R by V C M, तो two pi R by V C M, और नीचे में टू से पहले से टू था, फिर माइनस लगा के और इसका माइनस प्लस हो जाएगा कॉस, एक मिनट, हम्म, ठीक है, प्लस कॉस जीरो हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। और टू बाई ओमेगा नीचे पहले से था इंटू टू, इतना आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, ये हो जाएगा four V C M equal to यहाँ पे होता है ओमेगा इंटू आर, ये पहले ही बताए थे। तो यहाँ पे जब ओमेगा इंटू आर रखेंगे तो ओमेगा कट जाएगा, केवल आर बचेगा। साथ ही साथ ही साथ यहाँ पे जब V C M equal to omega R रखेंगे तो ऊपर वाले ओमेगा आर से कट जाएगा और टू भी कट जाएगा, तो यहाँ केवल बचेगा माइनस कॉस पाई, और कॉस पाई वन होता है उसके साथ माइनस तो प्लस हो जाएगा, और कॉस जीरो वन तो four into two eight R हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो टोटल कवर हो रहा है वो कितना कवर हो रहा है, एट आर। आई होप आप ये समझ पाएंगे। Thank you so much for watching.